हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Blue India. मैं आपके साथ Mansi Arora blue India channel में आपका स्वागत करती हूं। आगे आने वाली लेटेस्ट इंफॉर्मेशंस को जानने के लिए हमारा चैनल Blue India अभी सब्सक्राइब कीजिए। बेवफाई का वह कानून जिसे सेना बनाए रखना चाहती है। यह मामला पति पत्नी और वो का है। पति पत्नी के रिश्तों में अगर कोई तीसरा एंगल जुड़ जाए तो क्या यह मामला आपराधिक बन जाता है? दो साल पहले तक यही माना जाता था। साल 2018 में Supreme court का एक लैंडमार्क फैसला आया। इसमें व्यभिचारी यानी एडल्टरी को अपराध की श्रेणी से बाहर निकाल दिया गया। आखिर ये एडल्टरी क्या है और इसके कानूनी पहलू क्या है, आइए इसको आपको समझाते हैं तसल्ली से। आज हम बेवफाई का एक किस्सा क्यों सुना रहे हैं? बात सिर्फ इतनी सी है कि जहां आम लोगों पर से व्यभिचारी का कानूनी चाबुक Supreme court पहले ही हटा चुकी है, वहीं सेना में ये अब भी बरकरार है। सेना में एडल्टरी या व्यभिचार को लेकर एक अलग टर्म है। इसे stealing the affection of brother officer's wife कहा जाता है। मतलब अपने ब्रदर ऑफिसर यानी कि समक्ष अधिकारी की पत्नी के स्नेह को चुराने का अपराध। इस कानून के तहत सेना का कोई अधिकारी अगर किसी दूसरी अधिकारी की पत्नी से रिलेशनशिप बनाने पर दोषी पाया जाता है तो उसके खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई हो सकती है। सेना में व्यभिचारी से जुड़ा यह कानून खत्म किए जाने पर Supreme court ने सरकार की राय मांगी थी। सरकार की तरफ से अटॉर्नी जनरल के पक्ष में Supreme court के सामने रखा गया था, जिसमें कहा गया था कि सेना में इस कानून को बने रहना चाहिए। तीनों सरकारों की तरफ से सरकार का कहना है कि सेनाओं को 2018 के आदेश से बाहर रखा जाना चाहिए, क्योंकि उनके अपने नियमों में व्यभिचारी को एक संगीन जुर्म के रूप में देखा जाता है और दोषी पाए जाने वाले को नौकरी से बर्खास्त किया जा सकता है। केंद्र की इस अपील पर अदालत ने अभी फैसला नहीं दिया है और chief Justice ने कहा है कि वो इस मामले की सुनवाई के लिए पांच जजों की एक संवैधानिक पीठ का गठन करेंगे। सरकार का कहना है कि सेना में काम करने वाले जब सीमा पर या दूर दराज इलाकों में लंबे समय तक चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में तैनात रहते हैं तो ऐसे में वे अपने परिवार के प्रति निश्चिंत रहें, इसलिए सेना उनके परिवार का ध्यान रखती है। सरकार का कहना है कि ऐसे में सेना के दूसरे कर्मी या अधिकारी जब उनके परिवार वालों से मिलने जाएं, तब अपने परिवार से दूर तैनात कर्मियों को यह चिंता सताएगी कि उनका परिवार कोई प्रतिकूल गतिविधियां तो नहीं कर रहा। सरकार का कहना है कि ऐसे में व्यभिचार को एक जुर्म बनाए रखना बेहद जरूरी है। जब बेवफाई अपराध होती थी, इस कानून को समझाने के लिए आइए आपको ले चलते हैं फ्लैशबैक की तरफ।
ज़्यादा नहीं, दो साल पहले लेके चलते हैं आपको। साल 2018 से पहले का वक्त है। रोहित, रिया और कुमार तीनों ही काल्पनिक नाम है। ये तीनों पति, पत्नी और वो के रोल में हैं। रोहित और रिया दोनों शादीशुदा हैं। शादी के बाद सब कुछ ठीक चल रहा था। इसी बीच रिया की ज़िंदगी में कुमार आता है। कुमार उसके साथ दफ्तर में काम करता था। दोनों में पहले दोस्ती थी, दोस्ती प्यार में बदल गई और दोनों में संबंध भी बने। इस अफेयर का पता जब रिया के पति को पता चला तो वह आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे के तहत इलाके के मजिस्ट्रेट के सामने कंप्लेंट केस दायर कर सकता है। और अगर आरोपी कुमार दोषी पाया गया तो उसे पाँच साल कैद की सजा हो सकती है। 2018 में आया Supreme court का एक बहुत बड़ा फैसला। साल 2018 की शुरुआत यानी 5 जनवरी को एडल्ट्री से जुड़ा एक मामला एक जनहित याचिका के तौर पर Supreme court पहुँचा। chief Justice दीपक मिश्रा की अध्यक्षता वाली Supreme court की एक बेंच ने इस जनहित याचिका को संवैधानिक बेंच के पास भेज दिया था। ऐसा नहीं था कि एडल्ट्री पर पहली बार सवाल उठाए गए थे। इससे पहले उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ पचासी और 1988 में भी एडल्ट्री पर सवाल पूछे गए थे। साल 2017 में भी Supreme court के एक मामले पर सुनवाई करते हुए सवाल किया गया था कि सिर्फ़ पुरुष को बेगुनाह मानने वाली एडल्ट्री कानून पुराना तो नहीं हो गया है। वहीं उन्नीस सौ चौवन और 2011 में दो बार इस मामले पर फैसला भी सुनाया जा चुका है, जिसमें इस कानून को समानता के अधिकार का उल्लंघन करने वाला ही नहीं माना गया था। सितंबर 2018 को Supreme court के पाँच जजों की बेंच ने एडल्ट्री के खिलाफ कानून, यानी कि धारा चार सौ सत्तानवे को रद्द कर दिया है। अब किसी और की पत्नी से संबंध बनाने वाले पुरुष पर किसी तरह का केस दर्ज नहीं हो सकता है। मतलब यह है कि धारा चार सौ सत्तानवे में अब कोई नया केस दर्ज नहीं हो सकता। अगर अब हम यहाँ बात करें रोहित, रिया और कुमार के मामले की ओर, तो अब बदले हुए कानून के मुताबिक रोहित के पास बस अब एक ही चारा बचता है कि वह कोर्ट से रिया के खिलाफ तलाक की अर्जी दाखिल करे। Supreme court के फैसले से पहले की स्थिति में रिया के दोस्त यानी कि कुमार के खिलाफ रोहित एडल्ट्री का आरोप लगाकर केस दाखिल कर सकता था और दोषी पाए जाने पर कुमार को पाँच साल तक की सजा भी हो सकती थी, लेकिन मौजूदा स्थिति में कुमार के खिलाफ केस नहीं बनेगा। रिया के पति के पास कानूनी उपाय केवल तलाक का रास्ता ही बच सकता है। महिला पुरुष में भेदभाव करता था कानून।
आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे में व्यभिचार को बहुत ही अजीबोगरीब तरीके से देखा गया था। इसमें पुरुष और महिला के सामने अलग अलग तरह से व्यभिचार को समझा गया था। मिसाल के तौर पर, अगर किसी महिला का पति किसी दूसरी महिला के साथ संबंध बनाए और इसमें दूसरी महिला की भी सहमति हो तो फिर शादीशुदा महिला अपने पति या फिर दूसरी महिला के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज नहीं करा सकती थी। कानूनी तौर पर एडल्टरी के मामले में शिकायती सिर्फ़ पति ही हो सकता था, पत्नी नहीं। यानी महिला के पति या उसे संबंध बनाने वाली महिला के खिलाफ कोई क्रिमिनल केस दर्ज किए जाने का कोई प्रावधान नहीं था। अब दूसरा झोल यह था कि महिला के पति की मंजूरी हो और तब महिला किसी और से संबंध बनाए तो वह अपराध नहीं था। साथ ही पत्नी सिर्फ़ दूसरे मर्द पर केस दर्ज करा सकती थी, अपनी पत्नी पर नहीं। अगर कोई शादीशुदा पुरुष किसी और शादीशुदा महिला के साथ उसकी सहमति से संबंध बनाता है तो ऐसे संबंध बनाने वाले पुरुष के खिलाफ उस महिला का पति एडल्टरी का केस दर्ज करा सकता था, लेकिन संबंध बनाने वाली महिला के खिलाफ मामला दर्ज कराने का कोई प्रावधान नहीं था। इस तरह के दोहरे मापदंड और असमानता को ही Supreme court ने इस कानून को अमान्य ठहराने का आधार बनाया। सरकार ने तब भी विरोध किया था। सेना के मामले में Supreme court के सामने सरकार ने stealing the affection of brothers officer wife की दलील दी है। इससे पहले भी जब यह मामला Supreme court पहुँचा था तो सरकार ने इस कानून को बनाए रखने की सिफारिश की थी। सरकार की दलील थी कि इस कानून की वजह से शादी जैसी संस्था सुरक्षित रहती है। केंद्र सरकार ने तब मांग की थी कि उस याचिका को खारिज कर दिया जाए जिसमें धारा चार सौ सत्तानवे के वैधता को चुनौती दी गई है। Supreme court को केंद्र यह भी बताता है कि इस मुद्दे को लॉ कमीशन देख रही है कि जिस प्रावधान को चुनौती दी गई है उसे विधायिका ने विवेक का इस्तेमाल कर बनाया है ताकि शादी जैसी संस्था बचाई जा सके। केंद्र का तर्क था कि कानून भारतीय समाज, संस्कृति और उसके ताने बाने को देखकर बनाया गया है। इसको जेंडर न्यूट्रल बनाते हुए अगर महिलाओं पर भी एडल्ट्री का केस चलाया जाएगा तो शादी के बंधन कमजोर होंगे। सरकार की इस दलील को कोर्ट ने स्वीकार नहीं किया और धारा चार सौ सत्तानवे को खत्म कर दिया। अब सेना से व्यभिचार के कानून को हटाने पर Supreme court सरकार की बात सुनती है या नहीं, यह तो Supreme court के इस मामले पर फैसला आने के बाद ही पता चल पाएगा। ऐसी रोमांचक इंफॉर्मेशन को जानने के लिए अभी हमारा चैनल Blue India सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।